प्राइवेट कॉलेज, सरकारी फीस, कॉलेज भी देश का नमबर वन, जी हाँ, CMC वेलोर मेडिकल कॉलेज ने अपने अप्लिकेशन फॉर्म्स आउट कर दिये हैं, आपके पास मौका है देश के बहतरीन और सबसे सस्ते प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई करने का Christian Medical College, वेलोर, यहाँ पे अड्मिसन का जो प्रोसेस है वो बाकी कॉलेज से जरा सा अलग है, step by step बताऊंगा आज की इस वीडियो में बने रहे हैं हमारे साथ, अगर नए हैं हमारे चैनल पे जो सब्सक्राइब जरूर कर लें और कुछ स्टेट के फॉर्म आने वाले हैं, इ इस वीडियो से लोग गंभीर से गंभीर विमारी का इलाज कराने के लिए आते हैं, बात करें इसके मेडिकल कॉलेज की तो यह प्राइवेट में सबसे सस्ता और बहुत ही रेपटेड कॉलेज है, 2018 में जब NIRF ने रैंकिंग सुरू की मेडिकल कॉलेज इसकी, वहाँ पे थर्ड रैंक मिला था, 2019 में भी इसने अपना थर्ड रैंक बरकरार रखा था, CMC वेलोर से पहले नंबर वन पे एमस आता है, नंबर टू पे PGIMER चंडीगर का कॉलेज है, नंबर थरी CMC वेलोर का है, CMC वेलोर देश का एकमातर ऐसा कॉलेज है, जिसकी फीज कई गॉर्में के लिए जो फॉर्म से हैं, वो 12 फरवरी 2020 को आउट हो चुके हैं, 26 मार्च 2020 जो है लास्ट डेट है, हर एक स्टुडेंट आल ओवर इंडिया से यहां पे अपलाई कर सकते हैं, और उनको इसी प्रोसेस से गुजरना है, कोई भी स्टुडेंट अगर अभी अपलाई करने से चूक जाता है, तो बाद में अड्मिसन के लिए अलिजिबल नहीं होगा, बेसिकली चार पार्ट हैं यहां पे अड्मिसन प्रोसेस के, नमबर वन पे आपको जो फॉर्म अभी आउट हो चुका है, CMC विललोर का, वहां पे अपलाई करना है, अपलाई करने के लिए आप ल के रेंग को इसी वेब साइट पर आके वापस फिल करना होगा, अभी फॉर्म भरते से मैं आपको अपनी इमेल आईडी और फोन नमर का यूज करना है, और उसे अच्छे से से सेव करके रखना है, अपना अपलिकेसन नमर साथ में रखना है, और इसी अपलिकेसन नमर की को अपने अकाउंट पर फीड करेंगे, तीसरा इस्टेप जो होगा वा आपको तमिल नाडू की गवर्मेंट के दारा जो काउंसिलिंग होती है, जो मैनेजमेंट कोटे के लिए काउंसिलिंग होती है, आपको वहाँ पर फिर से रेजिस्ट्रेशन करना होगा, वहाँ पर आप जब complete कर लेंगे तो वहां से आपको एक AR number मिलेगा इसके अलावा जो merit list जारी होती है management quote की उसका जो rank number होगा ये दोनों चीज़ें आपको एक बार फिर से आपके account पे जाके login करनी होगी उसको आपके details के साथ link करना होगा चौथा इस्टेप जो होगा वो allotment का होगा merit के basis पे allotment की जाती है कुल 100 सीटें available है CM civil law में इन 100 सीटों में से 16 सीटें हैं जो all over India candidate के लिए open है इन 16 सीटों में से एक central pool quota है तीन सीटें जो है वो SCST के लिए हैं 12 सीटें open रखी गई हैं सभी इस्टेट के student यहाँ पर apply कर सकते इसके अलावा 10 सीटें जो होती हैं वो वहाँ के staff के लिए reserve होती है 74 जो बची हुई सीटे हैं वो Christian minority की सीटे हैं अगर आप Christian community से belong करते हैं तो पूरी detail में ब्रोसर को पढ़ें अलग-अलग वहाँ सब categories हैं जिनके basis पे reservation प्रोवाइड किया गया है need के result के बाद जितने भी qualified student होंगे वो सभी eligible होंगे इसमें आगे participate करने के लिए तो फिलहाल आपके पास need का result नहीं है अगर आपने need का form भरा है और आप exam देने की planning कर रहे हैं तो इस form को जरूर भर लें आगे चलके आपके पास मौका होगा देश के सबसे बहतरीन और सबसे सस्ते कॉलेज में पढ़ने का फिर से रिपीट कर देता हूँ yearly tuition fees जो है CMC वेलोर क्यों मात्र 48,330 है 31,000 पर year जो हो miscellaneous खर्च है इसके अलावा 6,000 रुपए मेस के चार्जे से कुल मिला के देखा जाए तो 85-86,000 रुपए पर year के खर्च पे आप यहां MBBS की पढ़ाई कर स यहां पर आपको direct admission दिला सकता हो कई बार मैंने सुना है कि बहुत जादा धोखा धड़ी भी होती है CMC वेलोर में admission कराने के नाम पर किसी भाकावे में मत आईएगा form apply कर दीजिए NEET का score डाल दीजिए फिर counselling में participate करिए अगर आपके पास प्रॉपर marks होंगे तो ही आपको counseling करें अगर चाहें तो हमारे expert भी इसमें आपकी मदद कर सकते हैं हमारी कुछ premium paid counseling services हैं जिनके बारे में अगर आप और जानकारी चाहते हैं तो वीडियो की description में एक form पढ़ा है वहां अपने details डाल दें हमारे team आप से संपर्क कर लेगी बहुत जल मिलता हूं नए वीडियो झाल झाल